मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने नए जिलों के गठन के क्षेत्र कौन से होंगे इसकी घोषणा कर दी है। राजस्थान की जनता में बड़ी बेचैनी है कि उनका इलाका कौन से जिले में आएगा, प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा होगा, सबसे छोटा जिला कौन सा होगा, कौन कौन से जिलों की सीमाएं किन किन जिलों से लगेगी, इन सवालों का हम जवाब देंगे। किन किन जिलों के नक्शे कैसे निर्धारित किए हैं सरकार ने और कौन कौन से जिलों में कौन कौन से उपखंड और तहसीलें होंगी। आज सुबह सीएम ने अपने घर पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और नए जिलों के गठन की घोषणा की। अनूपगढ़ को नया जिला बनाया गया है। अनूपगढ़ गंगानगर और बीकानेर से अलग हुआ है और अनूपगढ़ अब पांचवां जिला होगा जो राजस्थान की पाकिस्तान से सीमा टच करेगा, यानी पड़ोसी देश पाकिस्तान से यहाँ की सीमा गुजरेगी। सीमावर्ती जिला जो है वो इसमें अनूपगढ़ तहसील होगी, रायसिंह नगर तहसील होगी, श्री विजयनगर तहसील, घड़साना, राय, रावला, छतरगढ़ और खाजूवाला तहसीलें होंगी। और उपखंड इसमें छह होंगे। अनूपगढ़ होगा, रायसिंह नगर होगा, विजयनगर, घड़साना, छतरगढ़, खाजूवाला। खाजूवाला वाला जो इलाका है ये बीकानेर का हिस्सा हुआ करता था और अब देखना है कि नए जिले में किस तरीके से एडजस्ट हो पाता है, क्योंकि काफ़ी लैंडलॉक्ड एरिया है, थार का रेगिस्तान है बहुत बड़ा, बीएसएफ की बहुत बड़ी वहाँ पे आमद रफ्त रहती है, तो केंद्र और राज्य के संबंध नए जिलों के साथ किस तरह से एग्जीक्यूट होंगे वो देखने वाली बात होगी, खास करके सीमावर्ती मामलों को लेके। एक और जिला बना है बालोतरा, जिसकी सबसे ज्यादा डिमांड थी। उसके विधायक जो है मदन प्रजापत, वो बेचारे नंगे पैर घूम रहे थे। राहुल गांधी की यात्रा में भी उनके छाले हमने देखे, उनको तो जिला दिया गया। बड़े लंबे समय से डिमांड बालोतरा को जिला बनाए जाने की थी। चार उपखंड होंगे, इसे बाड़मेर से अलग किया गया है। इसमें चार उपखंड जोड़े गए हैं, बालोतरा, सिवाना, बायतू और सिणधरी। और इसमें सात तहसीलें जोड़ी गई हैं। बालोतरा उपखंड की पचपदरा और कल्याणपुर, सिवाना की सिवाना और समदड़ी, बायतू उपखंड की बायतू और गिड़ा और सिणधरी उपखंड की सिणधरी तहसील होगी। इसके अलावा ब्यावर को भी जिला बनाया गया है। ब्यावर में छह उपखंड होंगे, जिसमें से राजसमंद का इलाका आया है, पाली का इलाका आया है, अजमेर का इलाका आया है और ब्यावर उपखंड होगा, टॉडगढ़ उपखंड होगा, जैतारण, रायपुर, मसूदा और बदनौर। ब्यावर तहसील, टॉडगढ़ तहसील, जैतारण तहसील, रायपुर तहसील और मसूदा की मसूदा और विजयनगर तहसील था, साथ ही बदनौर तहसील इसमें शामिल होगी। किस तरह शामिल होगी आप नक्शे में देख सकते हैं। डीग को जिला बनाया गया है, इसी में भी छह उपखंड होंगे। डीग में डीग और जानूधर जो तहसील है उसको लिया गया है। इसके अलावा कुम्हेर कुम्हेर और एक और तहसील को लिया गया है। इसके अलावा नगर उपखंड को लिया गया है, इसमें नगर तहसील होगी, सीकरी तहसील और कामा कामा तहसील के साथ दो तहसीलें इसमें शामिल होगी और पहाड़ी उपखंड होगा। ये डीग में छह जिले होंगे। और इसके अलावा कुचामन और डीडवाना को नागौर से अलग किया गया है। तो इसमें डीडवाना जो इलाका है इसकी तीन तहसीलें ली गई है, मौलासर, डीडवाना और छोटी खाटू। लाडनू, परबतसर, मकराना, नावा और कुचामन सिटी उपखंड जो है अपनी तहसीलों के साथ डीडवाना कुचामन जिले का हिस्सा होंगे।
अब इसके बाद नागौर की सीमा Jaipur से कट जाएगी और नावा जो नागौर को Jaipur से जोड़ता है वो अलग हो जाएगा। और अगर हम बात करें इससे आगे कौन सा जिला बना है तो उसमें दूदू जो सबसे छोटा जिला कहा जा रहा है कि Rajasthan में, दूदू में तीन उपखंड होंगे। दूदू Rajasthan का सबसे छोटा जिला होगा और मौजमाबाद, दूदू और फागी उपखंड, और तीनों ही तहसीलें इसकी शामिल होगी। आप देख सकते हैं फागी जो है वो दूदू से सीमा साझा नहीं कर रही है। इस जिले को क्यों बनाया गया है, Rajasthan की जनता का सबसे बड़ा सवाल यही है। इसके अलावा गंगापुर सिटी को जिला बनाया गया है जिसमें पांच उपखंड होंगे। गंगापुर सिटी उपखंड की गंगापुर सिटी और तलावड़ा तहसील को इसमें शामिल किया गया है। वजीरपुर उपखंड होगा पूरा का पूरा। बामनवास उपखंड की बामनवास और बरनाला तहसील को लिया गया है। टोडा भीम उपखंड तो टोडा भीम तहसील के साथ और नौदोती उपखंड इसका हिस्सा होंगे। इसके अलावा Jaipur जिला, Jaipur शहर जो है वो कौन सा हिस्सा होगा, सबसे बड़ा सवाल है। Jaipur के कितने हिस्से होंगे, क्या है क्या नहीं है। तो Jaipur जो जिला है उसमें Jaipur तहसील का नगर निगम Jaipur, दो नगर निगम है यहाँ, हेरिटेज और ग्रेटर, इसके अंतर्गत जो एरिया आएगा वो पूरा Jaipur जो उपखंड होगा उसमें Jaipur जिले का हिस्सा होगा। इसके अलावा कालवाड़ उपखंड जो है उसमें कालवाड़ तहसील का वो हिस्सा जो Jaipur नगर निगम ग्रेटर के अंतर्गत आता है। इसके अलावा आमेर तहसील का वो हिस्सा जो नगर निगम हेरिटेज के अंतर्गत आता है और सांगानेर का वो हिस्सा जो Jaipur नगर निगम ग्रेटर के अंतर्गत आता है। मतलब सिटी वाला जो इलाका जहां तक नगर निगम कवर करती है वहां Jaipur जिला होगा। Jaipur जिला ग्रामीण और सिटी किस तरह से बदलेगा ये आप उसमें देख सकते हैं कि सिटी बीच में है और ग्रामीण का ये हिस्सा रहेगा। हालांकि Jaipur ग्रामीण की अपन बात करें तो Jaipur ग्रामीण में जो उपखंड रहेंगे उनकी संख्या काफी है, तेरह उपखंड रहेंगे यहाँ पे, जिसमें शाहपुरा है, जोबनेर है, किशनगढ़ रेनवाल है, डाबड़ी है, मधुराजपुरा है, सांबर लेक है, चौमू, जमवारामगढ़, चाकसू, बस्सी, आमेर, सांगानेर और Jaipur उपखंड। अब ग्रामीण में Jaipur का उपखंड का वो हिस्सा रहेगा जो Jaipur नगर निगम हेरिटेज का हिस्सा नहीं है, यानी कि रूरल एरिया। तहसील कालवाड़ का वो हिस्सा रहेगा जो कि रूरल एरिया है, सिटी नगर निगम का हिस्सा नहीं है। इस तरह से Jaipur ग्रामीण को जिला बनाया गया है। इसके अलावा अगर केकड़ी जिले की बात करें, अजमेर जिले से अलग हुआ है केकड़ी, जिसमें केकड़ी, सावर, भिनाय, सरवाड़ और टोडा रायसिंह तहसीलें उपखंड होंगे और तहसीलें जो होंगी वो केकड़ी, सावर, भिनाय, सरवाड़, टोडा रायसिंह और एक और तहसील इसमें शामिल रहेगी। और जोधपुर की बात करें तो जोधपुर में दो जिले सिटी में, जोधपुर उत्तर, जोधपुर दक्षिण। जोधपुर तहसील का नगर निगम जोधपुर में जो हिस्सा आता है वो पूरा भाग रहेगा।
और जब जोधपुर दक्षिण का भी वो हिस्सा रहेगा। जो Jaipur सिटी के जो दो हिस्से किए गए हैं या जोधपुर के जो दो हिस्से किए गए हैं, उसको लेकर सरकार ने अभी नक्शा रिलीज नहीं किया है। सिटी के कौन से एरिया होंगे। इसके अलावा जोधपुर जिला किस तरह से दिखेगा ग्रामीण और सिटी का, वो आप देख सकते हैं इस नक्शे में। और जोधपुर ग्रामीण जो जिला रहेगा उसमें भी दस उपखंड रहेंगे। उसमें जोधपुर उत्तर का हिस्सा रहेगा, जैसे जोधपुर तहसील का वो हिस्सा जो नगर निगम में नहीं आता, और जोधपुर दक्षिण जो है उसका भी वो हिस्सा जो कि सिटी नगर निगम का हिस्सा नहीं है। और अगर लूणी की जो लूणी और झंवर तहसीलें हैं वो रहेंगी उपखंड के साथ में, बिलाड़ा उपखंड रहेगा बिलाड़ा तहसील के साथ में, भोपालगढ़ उपखंड रहेगा भोपालगढ़ तहसील के साथ में, पिपाड़ सिटी उपखंड पिपाड़ तहसील के साथ में, ओसियां उपखंड रहेगा जिसमें ओसियां और तिमरी दो तहसीलें हैं, बावड़ी रहेगा बावड़ी तहसील के साथ में, शेरगढ़ रहेगा जिसमें शेरगढ़ तहसील है, बालेसर, बालेसर में तीन तहसीलें रहेंगी और इस तरह से जोधपुर ग्रामीण जिला बनेगा। कोटपुतली और बहरोड जिले की सरकार ने घोषणा की है, इसमें सात उपखंड होंगे, बहरोड, बानसूर, नीमराणा, नारायणपुर, कोटपुतली, विराटनगर और पावटा। इन उपखंडों में आने वाली तहसील रहेंगी सभी जो बहरोड, बानसूर, नीमराणा, मांडन, नारायणपुर, कोटपुतली, विराटनगर और पावटा तहसीलें इसमें रहेंगी। आप नक्शा देख सकते हैं किस तरह से ये जिला बनेगा। खैरथल जिला बनाया गया है अलवर से, तो उसमें तिजारा उपखंड की तिजारा तहसील, किशनगढ़ बास उपखंड की किशनगढ़ बास और खैरथल तहसील रहेगी। कोट कासिम जो उपखंड है उसकी कोट कासिम और हरसोली तहसील इसमें रहेगी। टपूकड़ा उपखंड रहेगा जिसकी टपूकड़ा तहसील भी इसी में शामिल रहेगी और मुंडावर उपखंड बनाया जाएगा मुंडावर तहसील से। तो लगभग जितनी तहसीलें थी राजस्थान में उतने ही उपखंड अब गठित कर दिए गए हैं लगभग। और उसी तरह से नीम का थाना एक नया जिला बनाया गया है, हरियाणा से सीमा साझा करेगा। ऐसे में झुंझुनू के खेतड़ी जिले, खेतड़ी उपखंड को लिया गया है खेतड़ी तहसील के साथ, उदयपुरवाटी उपखंड को लिया गया है और उदयपुरवाटी तहसील के साथ में। सीकर का श्री माधोपुर उपखंड रहेगा श्री माधोपुर तहसील के साथ में। वहीं नीम का थाना उपखंड बनेगा नीम का थाना और पाटन तहसील से मिलके। आधा हिस्सा सीकर का है, आधा झुंझुनू का है। ऐसे में यह जिला भी लंबे समय से डिमांड में था। फलोदी जिले की डिमांड थी, फलोदी बहुत बड़ा एरिया हो गया था अभी जो जोधपुर का हिस्सा था। ऐसे में यहाँ पे छह उपखंड रहेंगे, फलोदी उपखंड फलोदी तहसील के साथ में, लोहावट उपखंड लोहावट तहसील के साथ में, आऊ उपखंड आऊ तहसील के साथ में, देचू उपखंड जिसमें देचू और सेतरावा दो तहसील रहेंगी, बाप उपखंड रहेगा जिसमें बाप और घटियाली तहसील रहेगी और बापिणी उपखंड बापिणी तहसील के साथ में फलोदी जिले में रहेगी। आ, अगर हम बात करें जोधपुर जिले से क्या इतर अगर मेवाड़ में जाते हैं तो मेवाड़ में सलूम्बर को जिला बनाया गया है जिसमें सराड़ा, सेनारी, लसाड़िया और सलूम्बर उपखंड होंगे। सलूम्बर उपखंड की बात करें तो सलूम्बर में दो तहसील होंगे। इस तरह से जिले में चार उपखंड और पांच तहसील रहेगी सलूम्बर जिले में।
अब बात करते हैं गुजरात से सटे हुए इलाके की, सांचोर की। जी हाँ, सांचोर बड़ा पॉलिटिकली तरीके से जिला बनाया गया। भीनमाल के लोग ऑब्जेक्शन कर रहे थे कि भीनमाल को अगर इसमें शामिल नहीं किया जाना चाहिए। वहां के विधायक पूराराम चौधरी के लिए जो कहा गया, काला साफा बांध के आए थे और सीएम ने कहा भी था कि मुश्किल वक्त में आपने हमारी मदद की तो हम आपका ध्यान रखेंगे। अब ध्यान रखा गया है। जिस बागोड़ा उपखंड की बात आ रही थी कि वो जालोर का हिस्सा हो सकता है, भीनमाल की बजाय बागोड़ा उपखंड को सांचौर जिले में डाल दिया गया है। रानीवाड़ा, चितलवाना और सांचौर उपखंड रहेंगे। चार ही तहसीलें इस जिले में रहेगी सांचौर में। आप इस नक्शे में देख सकते हैं कि भीनमाल का बहुत सारा हिस्सा जो एक व्हाइट लाइन देख रहे हैं ये अलग हो रहा था कि भीनमाल को आप सांचौर में रख दीजिए, लेकिन भीनमाल के लोगों के ऑब्जेक्शन के बाद में अब सांचौर जो है उसमें भीनमाल का हिस्सा नहीं होगा। भीलवाड़ा जिले के शाहपुरा में भी नया जिला गठित कर दिया गया है, जिसमें शाहपुरा उपखंड होगा शाहपुरा तहसील के साथ, जहाजपुर उपखंड होगा जहाजपुर और काछोला तहसील के साथ में, जूलिया कला, बनेड़ा और कोटड़ी उपखंड होंगे इन्हीं तहसीलों के साथ में। अगर हम बात करें अगला टोटल राजस्थान में अब पचास जिले हो गए हैं। साथ ही नए उपखंड जो गठित हुए हैं, नए उपखंड क्या नए जो संभाग गठित हुए हैं, डिवीजन, तो डिवीजन जो है वो तीन गठित हुए हैं नए, जिसमें सीकर जो संभाग हैं उसमें सीकर, झुंझुनू, नीम का थाना और चूरू जिला होगा। चूरू जिला अभी तक बीकानेर का हिस्सा था, सीकर भी बीकानेर का हिस्सा था संभाग में, झुंझुनू jaipur संभाग का हिस्सा था और अब जो है वो ये चार नए जिले सीकर संभाग में होंगे। इसी तरह से पाली में भी चार जिले रखे गए हैं, जिसमें पाली जिला होगा, जालोर जिला होगा, सांचौर होगा और सिरोही होगा। पाली जो डिवीजन मुख्यालय बनाया गया है इसमें सांचौर एक ऐसा जिला है जिसकी सीमा पाली उपखंड मुख्यालय से नहीं छूती है। अब अगर अपन बात करें Jaipur जो नया पुनर्गठन हो गया उसके बाद संभाग किस तरह से नजर आएंगे। Jaipur जो संभाग है उसमें छह जिले होंगे, Jaipur, दूदू, बहरोड कोटपुतली, दौसा, खैरथल और अलवर, और जयपुर ग्रामीण सॉरी सात जिले होंगे। साथ ही सीकर जो संभाग बना है उसमें मैं बता चुका, सीकर, चूरू, झुंझुनू और नीमका थाना होंगे। बीकानेर जो संभाग बनेगा उसमें बीकानेर जिला, हनुमानगढ़ जिला, गंगानगर जिला और अनूपगढ़, चार जिले होंगे। अब तक तीन जिले थे। उसके अलावा अगर आप अजमेर डिवीजन की बात करें तो अजमेर में भी सात जिले होंगे, जिसमें अजमेर होगा, ब्यावर होगा, केकड़ी, टोंक, नागौर, डीडवाना, कुचामन और शाहपुरा। नए जिले जो बने हैं इसमें केकड़ी, शाहपुरा और ब्यावर। इसके अलावा भरतपुर जो संभाग होगा उसमें छह जिले होंगे, भरतपुर, करौली, गंगापुर सिटी, सवाई माधोपुर, धौलपुर और डीग। कोटा जो संभाग जो बनेगा उसमें वही जिले हैं जो पहले से थे, कोटा, बूंदी, झालावाड़ और बारां।
तो कोटा में कोई, हाड़ौती में कोई बदलाव नजर नहीं आया, नए जिलों को लेके कुछ ज्यादा देखने को नहीं मिला है। उसी तरह से जोधपुर संभाग की बात करें तो जोधपुर संभाग में छह जिले होंगे, उसमें जोधपुर, फलोदी, jaisalmer, बाड़मेर, बालोतरा और जोधपुर ग्रामीण। इसी तरह से पाली जो नया संभाग बनाया गया उसमें बता चुका, पाली, जालोर, सांचौर और सिरोही। उदयपुर संभाग में उदयपुर, भीलवाड़ा, सलूंबर, चित्तौड़गढ़ और राजसमंद। उदयपुर संभाग में सलूंबर नया जोड़ा है, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और डूंगरपुर निकल गए हैं। ये जो दसवां संभाग बना है बांसवाड़ा, उसका हिस्सा होंगे प्रतापगढ़, बांसवाड़ा और डूंगरपुर। इस तरह से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने नए राजस्थान की घोषणा की है। नए राजस्थान में किस जिले से क्या सीमाएं टच होंगी, अब आरपीएससी में और प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए चीजें बदल जाएगी। कौन सा जिला छोटा है, कौन से जिले की सर्वाधिक सीमाएं टच करती है, ये सवाल पूरे तरह से बदल जाएंगे। अगर आपने thinq360 को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे अपील है, कृपया सब्सक्राइब करें thinq 360 को।